दर्शकों, अगर मैं आपसे ये कहूं कि आपके ऊपर लगभग चार करोड़ रुपए का लोन है और आपको ये चुकाना ही पड़ेगा, तो आप इसे मजाक समझेंगे ना, या फिर अगर ज़्यादा ही दिल पे ले लिया तो बीमार हो जाएंगे। लेकिन अगर यही बात आपसे सरकार कहे तो मानेंगे? तो अब सुनिए, वित्त मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक देश का विदेशी कर्ज और बढ़ गया है और मार्च 2022 के अंत में इसका आकार 620.7 अरब डॉलर है, जो कि एक साल पहले की तुलना में करीब 8.2 प्रतिशत ज़्यादा है। 620.7 अरब डॉलर का कर्जा, आज एक डॉलर की कीमत लगभग 80 रुपए है, आप जानते ही। अब आप अगर मैथ्स में बहुत अच्छे हैं तो भारतीय रुपए में इसका आकलन कर लीजिए कि इतने यानी कि 620.7 डॉ-, अरब डॉलर का कितना रुपया होगा। अब आप बोलेंगे कि देश पर कर्जा है तो सरकार जाने हमें क्या, सरकार ने हमसे थोड़ी चुकाने को कहा है, है ना। अगर आप ये सोच रहे हैं तो ज़रा अखबार के कोने में छपी इस छोटी सी खबर को पढ़ लीजिए। यहाँ ये खबर छपी है और ये खबर छापकर सरकार ने आपको सूचना दे दी है। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे शेयर मार्केट या दूसरी योजनाओं में पैसा लगाने से पहले मार्केट पर आधारित कंपनियां अपना डिक्लेमर देकर मुक्त हो जाती है। आपने सुना होगा ना, बहुत ही फास्ट तरीके से, ज़रूरत से ज़्यादा स्पीड में बोले गए उस डिक्लेमर को न तो आप सुन पाते हैं और न ही ढंग से उसको पढ़ पाते हैं, लेकिन वो दे देते हैं ताकि वो इस बात से फ्री हो जाएं कि आपको बता दिया था, भाई आपको सब कुछ पढ़ के ही आपने वहाँ पे साइन किया है। तो उस फायदे, आप, क्योंकि आपका ध्यान जो होता है उसके फायदे वाले अमाउंट पर होता है जिस पर आप पैसा लगा रहे होते हैं। और ठीक उसी समय जब आप राहुल गांधी के लीटर वाले आटे पर हंस रहे थे, तभी ठीक उसी समय आपको बता दिया कि देश पर कितना कर्जा है और desh ka karj चुकाने के लिए ही उसके हर नागरिक से तरह-तरह के टैक्सेस की वसूली की जाएगी। अब आपको इस बात का आश्चर्य नहीं करना चाहिए कि बाथरूम का इस्तेमाल करने पर भी जीएसटी क्यों वसूली जा रही है। आपको अपने अपने हिस्से का लगभग चार करोड़ का लोन चुकाना है भाई। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि ऐसा नहीं हो सकता या सरकार आपका कर्जा माफ कर देगी तो आप किसी मुगालते में हैं। देश की सरकारी सार्वजनिक संपत्ति, कंपनियां, विभाग आदि सब कुछ बेचने के बाद भी ऐसा क्या हो गया कि सरकार को अपना सोना भी गिरवी रखना पड़ा और विदेशी संस्थाओं से अंधाधुंध कर्ज भी लेना पड़ा।
आप जब ये खबर सुन रहे थे कि अर्थव्यवस्था में ब्रिटेन को भी हमने पीछे छोड़ दिया, ठीक उसी समय आप ये नहीं सुन पा रहे थे कि भारत के बैंकों के पास अब जमा पूंजी खत्म होती जा रही है और बैंक रोज-रोज ऐसी स्कीमें ला रहे हैं कि आप को बैंक में पैसा जमा करना पड़े और आप बैंक में पैसा जमा करें, क्योंकि बैंकों के ऊपर दबाव है कि वो कारपोरेट यानी कि गौतम adani की कंपनियों को कर्जा दें। अब जब आप अपना रुपया बैंक में जमा करेंगे तो वो बैंक वही पूंजी लोन में कारपोरेट्स को दे देगा और इन तमाम सुविधाओं से adani साहब विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति बन पाएंगे। फिलहाल वो तीसरे नंबर पर है और उनको पहले नंबर पर लाने के लिए आपको बैंकों में थोड़ा और जमा करना पड़ेगा। अब सरकार एक और स्कीम लाकर विज्ञापन कर रही है, एडवांस टैक्स, मतलब ये कि इनकम, खर्च, जमा आदि पर जो टैक्स आप चुका रहे हैं वो टैक्स आपको एडवांस में चुकाना है, आप चुका सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ये ऐच्छिक है और कुछ के लिए ये अनिवार्य है, ये जो स्कीम है। मतलब एडवांस टैक्स अगर नहीं चुकाया तो कार्रवाई भी हो सकती है। ये कारपोरेट वाले धन्ना सेठ पब्लिक की जेब से पैसा निकालने वाली नई नई स्कीमें सरकार में बैठे अपने पालतू नेताओं को रोज रोज देते रहते हैं और वही स्कीम कभी नोटबंदी, कभी जीएसटी, कभी एग्रीकल्चर कानून, कभी डिसइन्वेस्टमेंट यानी कि निजीकरण आदि के रूप में हमारे सामने आती रहती है। लोन के मामले में भी ऐसा ही है, अगर आप लोन लेने जाएंगे तो ढेर सारे सवाल और ढेर सारी फॉर्मेलिटीज के बाद भी आपको लोन मिलेगा नहीं। लेकिन ढाई लाख करोड़ से ज़्यादा लोन नहीं चुकाने के बाद भी एसबीआई गौतम adani को लोन देने के लिए मजबूर है। सरकारी हो या कंपनी का कर्मचारी, अब सभी कर्मचारियों के पीएफ फंड को सरकार स्टॉक मार्केट यानी कि शेयर बाजार में लाएगी। कर्मचारी भविष्य निधि यानी कि प्रोविडेंट फंड के 12 लाख करोड़ रुपए पर भी अब कारपोरेट जगत की नजर है। कर्मचारियों को लगता है कि पीएफ में जाना जमा होने से उसको आगे जाकर बड़ा फायदा मिलेगा। पहले किसी भी कंपनी में 20 कर्मी से ज्यादा होने पर पीएफ का नियम लागू होता था और छोटी कंपनियों पर इसकी जबरदस्ती नहीं थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। कितने भी कर्मचारी हों तो पीएफ काटना होगा और कम से कम कैश रखने और ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटलाइज करने के पीछे उद्देश्य भी यही है कि आपका पैसा आपके पास कम और सरकार के पास ज़्यादा रहे। अब जब भी सरकार मुसीबत में होगी, यानी कि अगर सरकार पर कर्ज का बोझ बढ़ने से लंका की तरह वित्तीय संकट हुआ तो सरकार रकम निकासी पर भी रोक लगा सकती है। निकासी की लिमिट तो बीच-बीच में तय होती ही रहती है।
तो आप भी अब कमर कस लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा या यूं कहें कि कमर तोड़ कमाई करने के लिए आप बिल्कुल तैयार हो जाए, ताकि सरकार विदेशी कर्ज चुकता कर सके और फिर से कर्ज लेकर अपने कारपोरेट सेठ को लोन देकर विश्व का सबसे अमीर आदमी बना सके। आपको फिर बता दें कि इस समय सरकार पर 620.7 अरब डॉलर का कर्जा है और टीवी चैनलों की बहस में राजपथ का नाम कर्तव्य पथ किए जाने का विषय ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत बहुत धन्यवाद। अपने कमेंट्स से आप अपनी प्रतिक्रियाएं हमें देते रहें। धन्यवाद।